नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक। तो आप देख सकते हैं ये चॉकलेट केक देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। कोई भी नहीं बोल सकता है कि ये चॉकलेट केक हमने ब्रेड और बिस्किट से बनाया है, पर ये चॉकलेट केक बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों और इसको बनाना भी उतना ही आसान है। सिर्फ 10 मिनट में ही केक बनकर तैयार हो जाता है। तो आइए फ्रेंड्स, इसे बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे ओरियो बिस्किट। तो ये मैंने दो पैकेट ओरियो बिस्किट लिया है। ये एक पैकेट जो है वो 120 ग्राम का है। तो टोटल मैंने 240 ग्राम बिस्किट लिए। अब हम क्या करेंगे, सभी पैकेट्स को खोल लेंगे और बिस्किट को किसी एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैं इस बोल के अंदर सभी बिस्किट्स को निकाल लूँगी। तो मैंने सारी बिस्किट्स निकाल लिए है और अब हम इसे एक ग्राइंडिंग जार के अंदर डालेंगे। तो हमें तोड़ के डालना है, ऐसे नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से तोड़ रही हूँ। बस हल्का हल्का इस तरीके से हमें तोड़ लेना है। तो मैंने सभी बिस्किट्स को तोड़ के इस जार के अंदर डाल दिया है और अब हम इसके अंदर दूध डालेंगे। तो मैं इसमें आधा कप दूध डाल रही हूँ और अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो हमें इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना के तैयार करना है। इसमें बिस्किट के टुकड़े बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। तो तब तक हम इसे पीसेंगे जब तक कि ये पूरी तरीके से स्मूथ ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ दिख रहा है। और अब मैंने इस बोल के अंदर इसे निकाल लिया है। मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल स्मूथ है और बिल्कुल चॉकलेट की जैसे ही दिख रहा है। तो अब हम इसे साइड में रखते हैं, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने ये बोल लिया है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच चीनी और साथ में इसमें वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे। तो मैंने इसके अंदर गर्म पानी डाला है। गर्म पानी डालने से चीनी अच्छे से मिक्स हो जाती है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा ये शुगर सिरप भी तैयार हो चुका है। और अब मैंने ये ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। इन ब्रेड स्लाइसेस के किनारों को हमें काट लेना है। तो हम सभी ब्रेड के किनारों को काट लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से काट रही हूँ। आप चाहें तो इसे चाकू से भी काट सकते हैं। तो मैंने इस ब्रेड के किनारे को काट लिया है। इसी तरीके से हम सभी ब्रेड के किनारों को काट कर अलग कर लेंगे। तो मैंने सभी ब्रेड के किनारों को काट लिया है और अब हम इसे सर्कल शेप में काटेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से इसे रखा है। इस तरीके से रखने के बाद कोई गोल शेप की प्लेट लेंगे और उसे हम इस तरीके से ब्रेड के ऊपर रख देंगे और फिर चाकू से हम इनके किनारों पर काट लेंगे।
तो मैंने इसे काट लिया है। काटने के बाद प्लेट को हटा देंगे और फिर जो एक्स्ट्रा किनारे बच गए हैं उनको भी निकाल देंगे। तो इसी तरीके से मैंने बहुत सारी ब्रेड को सर्कल शेप में काट लिया है। आपको जितनी ऊंची लेयरिंग करनी है आप उस हिसाब से ब्रेड ले लीजिए और उन्हें सर्कल शेप में काट लीजिए। मैंने टोटल 20 ब्रेड ली है और 20 ब्रेड को मैंने इस तरीके से सर्कल शेप में काट लिया है। और अब हम असेंबलिंग शुरू करेंगे। तो एक एक सर्कल को लेते जाएंगे, जो कि हमने फोर ब्रेड स्लाइसेस से एक सर्कल बनाया है उसको हम सबसे पहले लेंगे। फिर उसके ऊपर हम शुगर सिरप लगाएंगे। तो शुगर सिरप भी हमने पहले से तैयार कर रखा है, वही हमें इसके ऊपर लगाना है। तो बहुत अच्छे से लगाना है ताकि केक जो है वो हमारा मॉइस्ट और सॉफ्ट बने। और अब मैं इसके ऊपर बिस्किट वाला पेस्ट लगा रही हूँ। तो ये भी हमें बहुत अच्छे से लगाना है। दोनों ही चीज़ें हमें अच्छे से लगानी है, तभी जो हमारा केक है वो सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगा। और अब मैंने दूसरी लेयर भी इसके ऊपर लगा दी है और इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप अच्छे से डाल देंगे। तो मैंने शुगर सिरप डाल दिया है और अब हम इसके ऊपर बिस्किट वाला मिक्सचर लगा देंगे। तो इसे भी हमें अच्छे से लगाना है। इसी तरीके से ब्रेड के स्लाइसेस को हम लगाते जाएंगे और उसके ऊपर शुगर सिरप लगा देंगे और फिर जो बिस्किट वाला मिक्सचर हमने बना के रखा है वो इसके ऊपर लगा देंगे। और इस तरीके से करके हम पूरी फाइव लेयर्स के ऊपर शुगर सिरप और ये जो बिस्किट वाला मिक्सचर है वो लगा देंगे। आप केक को जितना ज़्यादा बड़ा बनाना चाहें बना सकते हैं। जितनी ज़्यादा आप ब्रेड की लेयर्स लगाते जाएंगे केक उतना ही ज़्यादा बड़ा बनता जाएगा। तो मैंने मीडियम साइज़ का केक बनाया है और जो मैंने ब्रेड ली है वो भी थोड़ी पतली है। अगर आप थोड़ी मोटी ब्रेड लेंगे तो आपको लेयर्स कम लगानी पड़ेगी। तो मैंने सबसे ऊपर वाली लेयर लगा दी है। इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप को अच्छे से डाल देंगे। तो मैंने शुगर सिरप इसके ऊपर डाल दिया है और अब जो हमारा बिस्किट वाला पेस्ट है इसके ऊपर लगाएंगे। तो इसके ऊपर हमें अच्छे से लगाना है क्योंकि अब हम इसे चारों तरफ लगाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने ऊपर की साइड इसे अच्छे से लगा दिया है और अब हम इसके किनारों पर भी चम्मच से लगा देंगे। बहुत इजीली लग जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। बस हमने जो बिस्किट वाला पेस्ट बनाया वो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, उसमें बिस्किट के टुकड़े नहीं होने चाहिए। और अब हम क्या करेंगे, इस केक को फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो लगभग मैं आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देती हूँ। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए ये मैंने डेयरी मिल्क ली है। डेयरी मिल्क को हमें ग्रेट करना है। तो ग्रेट करने के 10 मिनट पहले मैंने इसे फ्रीज़र से निकाल लिया था और अब मैं इसे इस तरीके से ग्रेट कर रही हूँ। तो मैंने डेयरी मिल्क को ग्रेट कर लिया है और अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दे रही हूँ ताकि ये हल्की सी हार्ड हो जाए।
तो अब मैंने डेयरी मिल्क को फ्रीज़र से निकाल लिया है तो आप देख सकते हैं ये हल्की सी हार्ड हो गई है और हाथों में चिपक नहीं रही है। और केक को भी मैंने फ्रिज से निकाल लिया है और अब हम ऊपर वाली लेयर पर चॉकलेट डाल देंगे जो हमने ग्रेट की है। और अब हम इनके साइड्स पर ओरियो बिस्किट लगा देंगे। आप ओरियो बिस्किट की जगह ओरियो बिस्किट को क्रश करके भी इनके किनारों पे लगा सकते हैं या फिर आप पूरे केक को ओरियो बिस्किट को क्रश करके डेकोरेट कर सकते हैं। और अब मैं ऊपर चेरी लगा रही हूँ। आप चेरी की जगह जेम्स भी लगा सकते हैं या फिर आप किटकेट चॉकलेट से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ये केक बनकर तैयार हो गया है और देखने में तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत अच्छा बना है। और अब मैं आपको काट के दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसा दिख रहा है। अंदर से भी ये देखने में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। एक बार इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।